हाई गुट मॉर्णिंग एवरीबडी क्लास 10 एसस्टी का सोशल स्टडीज का जोग्रफी का फस्ट लेसन रिसोर्स अंडे डवलप्मेंट इस लेसन की बारे में आज हम लोग पढ़ने आये हैं देखते हैं रिसोर्स क्या है और रिसोर्स की डवलप्मेंट कैसे किया जाता है सबसे पहले देखते हैं रिसोर्स मिन्स क्या होता है रिसोर्स मिन्स एई है इसकी मीनिंग होता है स्रोथ मिन्स जो हमारी डेली लाइफ में हमारी जो जरूरत को नीड्स को फुल्फिल करने के लिए हमारे एंवर्ण्मेंट से ने तो नेचर से जो मिलता है उससी को हम लोग को रिसोर्स कर सकते हैं यहां पर बुक में भी आपको देखिए को अवरतिंग अवरतिंग अवेलबल इन आवरे अवर्डमेंट है समारी इनवर्डमेंट में सबकुछ अवरेलबल है इसकी जो डेफिनिशना ऐसे बोल सकते हैं जो सपिस्ट है तुम्हारी एंवेहर। यह हैं वोजो रसकते हैं। वोसी जो वस्तु को जो अवेहलेबल है उसी को हम लोग रिसोर्स कर सकते हैं। और यह natural resources मेंसे नैचर से हमको जो resources मिलता है जो स्रोत मिलता है उसी का अलग अलग category में divide कर सकते हैं और हम लोग इसकी रिसोर्स कैसे कैसे हैं तो कितनी प्रेगर इसको हम लोग अलग अलग डिवाइड कर सकते हैं और इसकी इसकी क्लासिफिकेशन का ऐसे हैं इसके बारे में देखते हैं इसकी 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 अनुसार नहीं तो इसकी ओरिजिनेशन की अनुसार हम लग इसको टू कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं अचलि बाइयोटिक रिसोर्टस हम लोग करते हैं यह होता है कि चोटे लिविंग अनुसार्टस में जो लिविंग निश्ते हमें माल में प्लान्स अनिमल सब्सकों हम लोग इसकी हैं जो microorganism से ले करके सारे जो plants है animals हैं सबको ले करके biotic resource कहते हैं और abiotic resources means non living things है non living things means हमें मालमें हमारे अर्थ में soil हो गया air हो गया और ये river है water है ये सबको non living things करते हैं और ये ये non living things को abiotic resources करते हैं तो first हमारी category है first biotic resources biotic resources हमें मालमें हम लोग काए कि flora and funa, fisheries, livestock ये सबको ले करके biotic resources करते हैं abiotic resources means all those things which are composed on non living things for example rocks and metals rocks, minerals, water, air, ये सब जो non living things हैं उसी को हम लोग abiotic resources करते हैं और next category है on the basis of exhaustibility on the basis of exhaustibility first हम लोग बोले कि on the basis of origin second category है इसका मतलब जो resources है यूज करने पर कतम होता है कुछ resources है कितना भी यूज करेगा तो कतम नहीं होता है और ऐसे लिए इसको on the basis of exhaustibility कहते हैं इसका मतलब renewable resources and non renewable resources जो simple meaning में हमें ऐसे बोल सकते हैं जो resources कितना भी use करेगा इसको हमें renew कर सकते हैं नहीं तो जो use करने पर कतम नहीं होता है जैसे solar energy हो गया है और water है ये सब कितना भी हम लोग यूज करेगा तो कतम नहीं होता है तो उसी resources को renewable resource करते हैं नॉन renewable resources means यह यूज करने पर कतम हो जाता है यूज करने पर कतम हमें मालों में petroleum है कोल है मिन्स कोईला यह सब जो हम लोग यूज करेगा तो उसकी अनुसर कतम होता है तब फिर इसकी renovation नहीं तो इसकी renewability जल्दी नहीं होता है और इस तरह जो जल्दी renew नहीं कर सकते हैं आयसे resources को हम लोग non renewable resource करते हैं तब यह second category means exhaustability की अनुसर हमें resources को दो category में divide करते हैं दो प्रकार की resources है renewable resources and non renewable resources next on the basis of ownership नहीं third category की अनुसर है तो ownership की अनुसर ownership की अनुसर हम लोग resources को divide करते रहा हैं ownership means जो किसकी हात में है नहीं तो यह resources की मालिक कौन है उसकी अनुसर हम लोग resources को अलग-अलग category में divide करते हैं सबसे पहले होता है फर्स्ट इ underwater की अनुसर ऴींसे हम लोग अलग-अलग category में है इए ownership की अनुसर सबसे पहले divide करेंगे इंडिविजुल resources इंडिविजिल रिसोर्स मिन्स असवन में इंडिविजिल्ज गते हैं किसी व्यक्ति की द्रविए इस सब रसोर्स को हम लोग इंडिविजियल और अपनी और एक यह नहीं होता है उसी तरह जो अपनी OH एक के बैसनल इसब गतर के उसे रिषॉर्स को पर सगा इन्डिविज्वल रिसॉर्स कहते हैं और इसके बाद सेकंड क्या टेकरी होता है एक मतलब किसी विक्टी का नहीं किसी एक कम्यूनिटी की पूरा लेक्न व्लोग उसी की मालिख हो जाता है जैसे हम लोग देखते हैं यह ट्राइबल्स की बीच में है तो वह लोग जहां राद जिस एरिया में राते हैं वह जो एरिया को पूरे वह लोग अपने कम्यूनिटी की संपती माना जाता है होता है हम लोग जानते हैं जाते हैं कि जंगल मेंसे फौरस्ट कर देंगे और इसके बाद उसी को लेकर बेशते हैं तब यह नहीं होता है कि इतना एरिया के जंगल मेरा नाम पर है और उसके बाद के जंगल दूसरे के नामें पर इसके नहीं मानते हैं जो कर अएक कर निज ने तो जिस नाम की IT उसमें रहते हैं और उसकी आसके पास की पूरे जंगल कम्युनीटी का ही संबती जैसे मानते हैं एकार का कि में और में में आए किन सरकार कि lead लोगों को रहने के लिए एक एरिया की बात कर रहा है और और नेशन की जो बाउंडरी की अंदर जितनी संपती है नहीं तो जितना है उस हैं सब कुछ उस नेशन का होता है मिने से उस संपति माना जाता है और वसी के माली कि कंडरी हैं और हम समशन की बात कर रहे हैं ये हमारे इंडिया की पास में में सredit इंडिया से तीन समुंदर है में पहले आरेबियन सी हैं बे ओफ बंगाल है इंडिया लांड़ की अंदर भी मिंस हमारी इंडिया की ऐसे बाउंडरी जो है यहां इस रेजियन से इस लांड बांडरी से लेकर के इतने नोटिकल माईल तक जो समुंदर भी हमारा ही है और इसको हम लोग हमारी लांड एरिया की अंदर ये बांडरी की अंदर कितना आ हुदल से और सियं उसकी साथ इतनी समुंदर में भी हमारी रिसारुस सब हमारी होता है मिद इसामारा देश की इसथी जो और एक एक यास की संपती है तो वह से तो लोग उसको से दशनल से और उसका बांडरी cable इंडरनाशनल रिसोर्चस मेंज किसी भी नेशन का संपती नहीं है किसी भी नेशन का बाउंडरी के अंदर नहीं है जो सारे नेशन की जो बाउंडरी होता है उसकी बाद जो बसता है उसी संपती को नहीं तो उसी रिसोर्चस को इंडरनाशनल रिसोर्चस कहा जाता है एक एक मना जाता है और इसने पडोस की देश gör यहां में यहां कोई देश नहीं है यह समंदर की भाग कि इंडरनाशनल रिसोर्सस में माना जाता है इंडरनाशनल रिसोर्सस को देखफाल करने का जिमदारी होता कि इंडरनाशनल ओर जैसे यून हो गया है इसा जो इन्टर्नाशनल ओर्गनाइसेशन से इसकी देखवाल करते हैं तब यही चार प्रगार की ऑनर्शिप की अनिसार इंडिविज्वल होता हैं और इसके बाद क्यों मीनिटी हो गया और तर्ड्ड नाशनल और नाशनल resources हो गया है फूर्थ इंडरनाशन और इसकी बाद on the basis of development on the basis of status and development status और development यह अनुसार हम लोग यह resources को अलग-अलग category में डिवाइड करते हैं उसमें का सबसे पहले देखिएगा potential resources potential resources means जो resources का आविश्मने, noise किया है अभी तक हम लोग इसको यूज कर रहा हैं थे इतना यहां है नहीं तो यह इस काम के 要 bord यूज करना शूरू नहीं किया है आईसा resources को potential resources कहते हैं एक्षांबल் विंश्रात की विंट सोडार अनर्जी तो में माले में हमारी समुदर की किनारे में Hazin बहुँ जाद हो है बस एक होता है तामिलनाड में इसकी युजरास्तान की कुछ पार्ट में भी गुजरात आंड़ गुजरात में और यह यह दूनों गुजरात और राजस्तान में बहुत सोडार नर्जी का और जैसे इम इनर्जी वीन इनर्जी का राजस्तान में solar energy use कर सकते हैं और गुजरात में wind energy use कर सकते हैं लेकिन इसकी हमें मालूम है बनाने के लिए तरीका भी मालूम है लेकिन हम लोग इस तरह इसको यूज अभी तक पूरी तरह से नहीं कर रहा है ऐसा resources को potential resources करते हैं और नेक्स्ट होता है developed resources तो नाम जैसे है developed already developed हो गया हम लोग यूज कर रहा है वैसे resources को developed resources करते हैं और इसके बाद स्टोख है लेकिन यह निकालने की technology हमेरे पास अभी तक नहीं है और एक separate करने का तरीक्या हम लोगों अभी तक नहीं मालूम है यह तो स्टोख करकर रखा है और हो सकता है आने वाले समय में यह जो technology आएगा तब इसको यूज हो जाएगा आयसा resources को हम लोगों स्टोख करते हैं जो resources की आविशकार हो गया है मतलब यह resources की मालूम हो गया है और कितना हमारे अवेलेबल है और यह कैसे निकाल सकते हैं सब कुछ हम लोगों जानना चुरू करते हैं लेकिन यूज करना अभी तक शुरू नहीं हुआ है एक एक्जांबल देखिएगा यहां रिवर वाटर कैन बी यूज़ फोर जनरेटिंग हाइड्रो एलेक्रिक पावर बट प्रसंटली इस बीइंग यूटलाइज़ ओल्ली लिमिटेड एक्स्टेड यह रिवर वाटर से एलेक्रिसिटी प्रोडियूस करने का टेक्नोलजी हमको मालूम है लेकिन इसको बहूत कम मात्रा में इसकी यूज़ हो रहा है इनसे इस तरह एलेक्रिस्टी रिवर वाटर से एलेक्रिसिटी प्रोड्यूस करता है और यहीं है रिसर्व कहा जाता है ऐसे races को हम लोगze reserve कहते हैं इसका मतलब जो रिसॉर्स की डेवलप्मेंट की अनुसार मिटलब पेडिक न कितना ह ए इसके बाद है पोटेंशिल रिसोर्स हो गया है और इसके बाद है पोटेंशिल रिसोर्स हो गया है और इसकी हमें मालू में sustainable development है यह सब है means resources है जितना है इसका मतलब हमारे मन की अनुसार हमको जैसे मन करता है वैसा ही resources सब निकाल कर use करेगा तो बहुत समस्या हो जाएगा तब ही resources की development कैसे करना है और इसको हम लोग कैसे use करना है इसकी बारे में देखते हैं और इसकी बारे में देखते हैं तो सबसे एक important topic होता है sustainable development sustainable development means यह resources को हम लोग use करेंगे लेकिन हम लोग का one की अनुसार नहीं means हमारी जरूरत की अनुसार हम लोग आने वाले समय के लिए यह store करें सर्व करकर रखते हुए हम लोग यह resources को use करेंगे इसका मतलब हम लोग तुढ़ा संभाल कर resources को use करेंगे उसी को sustainable development करते हैं मिन्स सस्टेन करकर हम लोग हैंगे और साथ साथ में हमारे जरूरत को पूरा करने के लिए हम लोग इसको यूस भी करेंगे मतलब यह तो इसमें एक इंपोर्टेट वर्ड इसमें famous है इस बात में मिन्स से इस बात में यह जो development of resources के कारण केंगे हम लोग जितना अपने मन की अनुसार resources निकाल के use करेंगे तो इसमें प्रित्वी की अंदर से हम लोग निकालते हैं निकालने की अनुसार निकालना नहीं है इसमें गांधुची वर्ड याद करना चाहिए हमारे लालच के लिए रिसोर्स के लिए नहीं है लेकिन हमारी नीड लिए जतना जरूरी उतना काफी हैं। हमारे लिए हैं लेकिन हमारे ग्रीड के लिए अवैलेबल नहीं है यही याद रखना यह को इसे बोला है और क्यों बोला है गांदी जी ने बोला था यहीं क्यों बोला है कि की रिस्सर्स के डेवलप्मिंड हमें कैसे यूज करना है minaosk एसे कर सकते हैं कि यह डुनिया से मिनसे वर्लंड से कतम हो रहा हैं और यही कतम होने वाले एप्रोबलम को कैसे सॉल्ष कर सकते हैं इसके बारे में सोचने के लिए 1992 में वर्ल्ड फ़स्ट इर्थ सुमित कहा जाता है मिन्स वर्ल्ड की पहला समारोह मिन्स पूरे वर्ल्ड में से 100 कंड्रीस की लीडर्स उसी मीटिंग में उसी समारह में पाटिसिपेट किये थे यह तो हुआ था 1992 में ब्रसील की क्यापिटल जो रियो डी जनिरो रियो डी जनिरो में यही अर्थ सुमित हुआ था उसमें इसी बात की बारे में चर्चा हुआ है और चर्चा करके वहीं पे एक प्लान तयार किया था इसी प्लान को अजंडा 21 कहते हैं अजंडा 21 की अनुसार इसी वॉल्ड अर्थ सुमित में जो लीडर्स पाटिसिपेट किया हैं कौन कौन सी कंट्री की लोग है यह लोग आपस में एक डिसार लिया था जो समस्या आने वाले हैं जो इसके देखिएगा यहाँ पे कौन कौनसी प्रॉब्लम के लिए मेंस एन्वेर्ट्मेंटल डामेज, पोवर्टी, डिसीज, यह सब ग्लोबल कोर्परेशन आंडे अंडे अफ कॉमन इंटरेस्ट, म्यूचल नीड अंडे शेयर्ड रस्पोंसबिलिटीज, मेंस यही प्रोब्लम को मेंस एक दूसरे को हेल्प करते हुए, यह प्रोब्लम को सोल करने के लिए उसी दिन लोग, यह प्लान तयार किया था, मेंस एडिसेशन लिया था, इसको अजंडा 21 केते हैं, और यह रियोडी जनेरों को एर्थ सुमित हुआ था, 1992, और यह कौन सी सब्जक्ट के लिए देखेगा, Declaration of Global Climate Change and Biological Diversity, और यह ग्लोबल क्लाइमेटिक चेंज आन्डा बायोडायवोसिटी, यह दो प्रोब्लम के दो सब्जक्ट को ले करके, यह लोग चर्चा किये थे, और उसमें चर्चा करके वह ही, जो जो डिसाइड किया है, जो बात के लिए लोगों तयार कि, decide करके आए हैं, plan किया है इसको हम लोग, agenda 21 कहते हैं. और next, resource planning. resource planning means क्या है? resource planning means, एक resources को कैसे कैसे plan किया जाता है, means उसके लिए दो-तीन दियू step होता है, resource planning के लिए. सबसे पहला step होता है resource planning में identification of invent means identify करना है एक resources को identify करना इसका मतलब resources की बारे में पता कर देते हैं ये क्या है और इससे क्या करना है और इससे क्या क्या use होता है उससे हमें क्या फायदा है इसकी बारे में identify कर देंगे और first step यही होता है resource planning में और identify करने की बाद surveying mapping and estimation estimation और measurement इसबर मतलब फिर यह resources को हम लोग मतलब पता चल गया है कि यह resources है यह स्रोध है हमें इस काम के लिए लायक है तब पता चल जाएगा तो इसमें second यह first step में इसके बाद करेंगे कि mapping करेंगे मतलब कितना है और कितना साल तक है नहीं तो कितना टाइम तक हमें इसको यूज कर सकते हैं और इसके बाद यह पूरे estimation तयार कर देते हैं second step होता है involving planning structure in doubt with appropriate appropriate technology skill and institutional setup second matter यह होता है second step यह होता है और यह जो estimation हो गया है कि resources की पूरे पता हम लोगों को चल गया है अगर यह जानकारी होने की बाद next step यह होता है फिर हम लोग इसके लिए कौन सी technology यूज कर सकते हैं कैसे कैसे यह इसको यूज करना नहीं तो इसकी usage कैसे हो जाएगा कैसे लोगों को यह काम में आएगा इसके लिए कितना कर्चा लगेगा यह सब चर्चा करके में इसके बारे में कि फाइंड कर देते हैं और स्टेप है इसके बाद switching the resources development और उसके बाद स्टेफ से काम कर लिये हैं और इसकेम पिफिंग कर लिय purchase यूज Unity और यह सब हम और समस्टी हो गया है और तर्ड्स पे होता हैं इसके लिए कितना कर्चा लेखेगा हम लोग यह रिसोर्स दिंगालने के लिए कितना कर्षा करेगा वह हमारे नाशनल दवलाप्मेंट प्लान से मार्चिंग हो रहा है यहीं च्छिक करेंगे इसका हम लोगों निकाल कर यूज करने के लिए हमारे पास बड़ेट हैं कि नहीं हम लोग एक बार चिक कर होता है इसका मतलब हम लोग और शिद्व ciclo करेंगे और सब उसकी प्लान कर देते हैं और हमारी प्रान से नेशनल इवल्प्मेटप्लांट से यह मार्चिंग करके देखते हैं और मार्चिंग करके देखे तब हमंхे मालूम होगा हूंच expects जलता है कि हमारे पास जो टेकनॉलोजी है उसी टेकनॉलोजी से इसको युज करने के के लिए निकालना है तब कितना कर्चा लेगेगा अब हमारे पास की टेकनोलोजी की अनुसार इसको यूज करने के लिए हम कर्चा करेगा तो हमें जितना इंकम उसमें से मिलता है उससे ज्यादा कर्चा हो जाएगा तो कोई फायदा नहीं होगा इसलिए इसको माचिंग करके देखते हैं यही तीन स्टेप्स होता है इसको हम लोग को रिसोर्स प्लानिंग करते हैं रिसोर्स प्लानिंग और नेक्स्ट इसको रिसोर्स को कुछ आने वाले समय के लिए रहते हुए मतलब वाने वाले समय के लिए भी यूज करना है यही सोच के साथ हम लोग रिसोर्स की डेवलपमेंट करेंगे इसको हम लोग सस्टेनिबल डेवलपमेंट करते हैं और कंसर्वेशन मिन्से जो रिसोर्स है इसको हम लोग आने वाले समय के लिए रखेंगे इनसे स्टोर करके रखेंगे मिनसे उसको हम लोग कहते हैं कि हमारी फविश्य मिनसे हम लोग फ्यूचर किस से उदार लिया है आने माले हमारी पीडी से उदार लिया है मिनसे आज हम लोग यह यूज कर रहा है उनको यूज करने के लिए भगवान ने बनाया थे लेकिन हम लो करते हैं कि नहीं करना है कि ना आने वाले समय के लिए भी मेरी पीडी के लिए लोग उसको स्टोर करकर रखना जरूरी करते हैं इसमिएिख टापिक होता है यह हम लोग को रिसोर्स क्या हैं और कितने प्रगार में क्या है और रिसोर्स प्लाइनिंग कैसे हैं और इसकी बाद कंसरवेशन क्या है यह सब हम लोग देखें हैं डेक्सट्ट डॉपिक होता है लांड रिसोर्स हमें माले में लांड रिसोर्स की मूल है हमें माल में हमें खाना मेंस भोजन कप्ड़ा सरह रहने की वेवस्ता ससब कुछ हमको मिलता है जमीन से मिलता है तो यही सबसे इंपोर्टेंट रिसोर्स जो होता है लांड रिसोर्स कहते हैं और यह लांड रिसोर्स को यूटलाइसेशन की अनुसार मिन्स हम लोग लांड बोलते हैं तो कई प्रेकार की लांड है तो यह कई प्रेकार की लांड क्या क्या है इसकी बारे में देखते हैं तो इसको किस आधार पर हम लोग इसको डिवाइड कर दे रहा है यूटलाइसेशन की अनुसार मिन्स इसकी उबयोग जै कैसे इसको यूज करता है इसकी इस्तमाल कैसे है उसके अनुसार इसको हम लोग अलग अलग क्याटेगरी में डिवैड करते हैं तो इसको हम लोग लान्ड यूज पैटेंड करते हैं लांड यूज पाटेंड लांड यूज पाटेंड मींज लांड हम लोग कैसे कैसे यूटलाइस करता है तो देखिएगा हमें माल में फोरस्ट है और जो बारन लांड है और इसके बाद अंकल्टिवेटड लांड है फालो लांड है और नेट सोन एरिया है ऐसे अलग-अलग क यह वाले यह मेतेड को हम लग लांड यूस पाटन करते हैं लांड रसोर्ससार यूस्ट फॉर फॉर्डॉइंग पर्पस यह जो परपस के लिए लांड यूस किया जाता है सबसे पहले फोरस्ट है और सेकंड लांड नौट एवाइलबल नहीं है और यह नहीं तो वेस्ट लांड जैसे पड़े हैं और इसकी बाद पुट्टों non-agricultural uses जो non-agricultural use means ब्लिडिंग बना दिया है, factory बना दिया है, road बना दिया है, railway बना दिया है, ऐसे अलग-अलग काम के लिए जो land use किया है, इसको हम लोग कायते है, second category में land not available for cultivation, cultivation के लिए available नहीं है, ऐसा जो land है, जैसे पास्टर लांड हो गया है तो उसमें कोई काल्टिवेशन नहीं होता है और इसके बाद लेकिए यहां पर जैसे लैंड अंडर मिसलेन इस ट्रीवेशन नहीं है जैसे टीक का टीक प्लांडेशन में हम लोग सागवंद की पेड लगा दिया है उसी तरह फिर कुछ एरिया होता है इसी तरह पेड पाउदा हो गया है जंगल जैसे लेकिन वह जमीन खेती करने लाइक ह में यह जो पेड उड़ सब लगा करके उसी तरह चोड़ दिये हैं और वैसे भी हो इसको कहते हैं कि मेंसे नॉट इंक्लूदर इन इट सोन एरिया मतलब यह जो खेती में नहीं आ रहा है मैंसे आक्चुली खेती में यह जो जमीन है हम लोग का है कि सागवंद की पेड लग आके छोड़ दिया हूं तो खेती में नहीं जोड़ा जाता है ऐसा जमीन को हम लोग यह अंडर मिसलेनियस ट्री क्रोप कहते हैं और नेक्स्ट काल्चराबिल वेस्टलांड लेफ्ट अनकल्टिवेटेड फोर मोर्दान फाइव अग्रिकल्टिवेटेबल हैं लेकिन चार- प्रवाल करने के लिए कोई नहीं तरह पड़ा है ऐसा जो जमीन है इसको हम लोग इस तीसरा कैटेगरी में माना जाता है मैंस अधर अनकल्टिवेटेड लांड में माना जोड़ा जाता है और इसकी बाद फोर्द के अटेगरी होता है फाल्व लंड फाल नानल विन्स हमें गोँच साल लगतार आड़ के बाद किसान नहें इसी तरह जमैन चोड़ देते हैं और मालों में यहां पर सब खेती करने वाले हैं तो तीन साल लगतार करने के बाद एक साल किसानने इसे तरह जमीन छोड़ देते हैं तो उसमें उसी साल में कोई खेती नहीं खरेगा तो इसी तरह जो जंगली पौधा हूग करके इसी तरह एक चोड़ा जाता है और इसके बाद फिर आगले साल को इसको साफ करके खेती करते हैं तो उस तरह चोड़ने के जो मिन्स जो जमीन को नहीं तो लांड है खेत यह जब अपना फर्टिलिटी जमीन की जो फर्टिलिटी को सोईल अपन समय छोड़ा जाता है ऐसा लांड को हम लेगों फालो लांड कहते हैं उसी तरह फालो लांड भी है और कारणड फालो मिन्स विताउट कल्टिवेशन फॉर वन और एक साल नहीं तो एक दो साल केवल छोड़के फिर अगले साल से खेती होता है उसको करणड फालो कहते हैं तो फालो लांड मिन्स करणड फालो और अधर्जान करणड फालो मिन्स वन एक से ले करके चार पांच साल से लगतार खेती नहीं होता है ऐसा जमीन को यह से अधर्जान करणड फालो कहते हैं और फिफ्त कैटेगरी है नेट सोन एरि और तो जितना एरिया में क्रोप हुआ है में इन से फसल हो है उसी अर्या को नेट सोन एरिया कहते हैं तो यही होता है लांड यूज़ पाटेंड यूडलाइसेशन के अनुसार जमीन की यूज उसके अनवसार इसको अलग-अलग के अर्टिकरी में डिवाइड करते हैं इसी को हम लगु engines पाटन कहते हैं उसके अनुसार फ्स्त होता है Fukárias second होता है land not available for cultivation 3 और करने के लिए चोड़ दिया है वैसे लांड को फालव लांड करते हैं फिर फिस्ट होता है नेट्ट सोन एरिया में खेती होता है उसको नेट्ट सोन एरिया कहते हैं और इंडिया में देखिए यहां पे दो तो पाइचाट दिया है इंडिया की यह तो 1961 6061 में और इसके बाद 2014 15 में इंडिया की लांड यूस पैटरन और दिया है और इसमें देखिएगा तो एक-एक अरिया क्या है इसकी बारे में देखे नेट इसोन एरिया 45 परसंटेज था यहां पर थो 46 परसंटेज अप्षाले और उसमें से आज कम हो गया है वाल में बिल्डिंग रोड रेल्वे यह बन गया है जादा उसके नुसर जमीन कम हो गया इसकी बाद इस ब्लू क्लार में फालो अंट सब्सक्राइब हैं च्र Canvas थरिटारी पर्संडेजर फालू लान्ड हो ए और इस तरह देखेएगा cultivate Luego लाइट कितना है न्रेट सोन है कितना है और यह करेंड फालू क्या है यह सब इसमें दिया देखेएगा कि यह परसंडेज की अनुसार दिये हैं इंडिया इन इंडिया इस 3.280 मिलियन स्क्वाइर किलो मीटर है और लांड यूस डेटा इसकी अनुसार हमारी 93% of the total geographical area है लांड यूस रिपोर्टिंग की अनुसार मैंस एक्सप्ट आसाम हस नोट बीन डन फुले मैंस आसाम को छोड़ करके बाकी हमारा इंडिया की 93% भी जमीन हम लोग यूस करता है लांड यूस डेटा की अनुसार इस आवाइलेबल फॉर 93 परसंडेज है 93 परसंडेज जमीन भी हमारी खेत करने नहीं तो कल्टिवेटेबल लांड है तो उसमें आसाम और जम्मु का स्मीर की जो पाकिसान उक्किपाइड एरिया जो होता है चाइना उक्किपाइड किया है जितना एरिया वो सब छोड़ करके 93% करते हैं और इसकी बाद नेक्स्ट ए लांड डिग्रेडेशन और कंसर्वेशन मिशेस लांड डिग्रेडेशन डिग्रेडेशन मिन्स क्या होता है डिग्रेड है डिग्रेड मिन्स जो ग्रेड कम हो गया है मतलब पहले जैसा जमीन था उसकी क्वालिटी पहले से कम हो गया है जो हमारी लैंड की क्वालिटी पहले से कम होता है उसी को लैंड डीग्रेडेशन करते हैं लैंड डीग्रेडेशन की अलग रीसन होता है जिसे कैसे लैंड डीग्रेड होता है कि मालों में हमारे इर्थ में की कई प्रेकार की problem की बारे में हम लोगों छोटे class में से पढ़कर आ रहा है जो soil pollution हो गया environmental pollution हो गया ऐसे ये सब हम लोग पढ़े हैं और यही सब reason होता है land degradation का land degradation की reasons एक होता है हम लोग को कहें कि soil pollution हो गया है soil pollution means जैसे हम लोग यूज़ करने वाले pesticide हो गया है जो chemical fertilizer हो गया है यह सब की use की कारण से land की quality पहले से कम हो गया है means land degradation हुआ है और इसके बाद soil erosion means जो मिटी की घटाव हो गया है means अच्छे मिटी था उस सबसी top soil अच्छे है वे वो मिटी क्या हो गया है घट गया है बह गया है और उसी को soil erosion केते हैं soil erosion की कारण से और next soil pollution की कारण से फिर next एक soil degrade होने का reason है mining mining process मिनरल से निकालते हैं जो process होता है mining process की वजह से भी उसकी आसपास की एरिया की जैमीन की quality कम हो जाता है और इसी को भी यह सब को हम लोग इसका कारण है हम लोग का की जो mining process होता है mining process की वाद इसकी waste सब इसके आसपास की एरिया में ही चोड़ देते हैं और उसी तरह जो जमीन की quality कम हो जाता है soil की quality कम हो गया में से जो खेती करने लाइक जमीन था उसमें यह सब छोड़ दिया है तो उसमें के काम करने लाइक नहीं ऐसा जमीन खराब हो जाता है इसको हम लोग soil degradation करते हैं और next topic होता है soil as a resources soil as a resources soil means क्या है जो हमारी एर्थ की सबसे टॉप लेयर को हम लोग soil कहा जाता है इसको कैसे डिवाइड करते नहीं तो soil की सभाव कैसे हैं और इसको हम लोगो soil profile कहते हैं soil profile means soil का जो उपर की soil हम लोग निकालेगा नहीं तो soil की सभाव की अनसार इसको अलग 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 डिवाइड कर देते हैं इसको हम लोग soil profile कहा जाता है देखेगा soil profile कैसा है सबसे वाला top soil इसको हम लोगो top soil कहते थे सबसे उपर वाले soil को उपर वाले soil सबसे fertile soil होता है top soil और उसकी बाद उसकी नीचे वाले soil को उसकी नीचे वाले लेयर को subsoil कहते हैं जो subsoil यह top soil जैसे उतनी fertile नहीं है और इसकी बाद नीचे का जो सबसे नीचे वाले जो जमीन में मालुम है यह तो रॉक जैसे और यह रॉक से अलग हो करके फिर उसी को टूटते तोट ते दीरे-दीरे soil बन जाता है यह सबसे होता है क्यूए इसमें हमस पाएज पाये जाता है और मैंस फ्लान्स के अनिमेल्स का सब की हỏi बड़ियों आप यह की कुछलilly ृरिड गषब, इसमें इते हैं w भीवर मिल जाता है उसी से टॉप सोईल हमूर से समपन हो जाता है इसलिए सबसे अच्छी सोईल सोईल कहा जाता है तो स्वाइल प्रफाइल यही है सोईल हो गया है और सबसे उपर अच्छा सोईल हो गया है टॉप सोईल और इसकी बाद है क्लासिफिकेशन ऑफ सोईल सोईल की क्लासिफिकेशन कैसे हैं मतलब सोईल की सुभाव और उसकी structure की अनुसार हम लोगों soil को अलग-अलग क्याटेकरी में classify कर देते हैं सबसे पहले alluvial soil alluvial soil means जो alluvium नाम का content इसमें पाया जाता है alluvium means हम लोगों जो नदी की किनारे रहने वाले को मालूम है नदी जो जमीन को मिट्टी को लेकर आते हैं मिट्टी को बहांक लेकर आते हैं और इसके बाद ये मिट्टी अपने दोनों किनारे छोड़के चले जाते हैं अब धीरे दीरे छोड़ते चोड़ते जाते हैं उसी को alluvium कहते हैं alluvium और ये alluvium से जो soil संपन हो जा रहा है उसी को हम लोग अलूवियल न करते हैं इंडिया में अलूवियल सोईल पाया जाता है और इंडिया की जो नदी सब जो गंगा है या मुना है ऐसे बहुत सारे नदिया हिमालेयन्र रिवर्ज और ऐसे जो रिवर्ज की किनारी वाले जो सॉयल है उसी कोई अलूवियल rier कर सकते हैं मिन से इंडिया की जो प्लैइन एम थर उन नौर्थेन्ज में रॉटेन्ज नॉर्थेन प्लैइन आपर इसलिए यह अलूवियल as old alluvial and new alluvial soil. Old alluvial soil है तो उसको भांगर करते हैं और new alluvial soil को खदर करते हैं. Old alluvial soil है मिन्स यह जो नदी के किनारे वाले जो जमीन नया होते रहता, renew करते रहते हैं. और दूर दूर के जो soil है तो पुराना soil हो गया, उसी को भांगर करते हैं और किनारे वाले जो soil होता है तो उसको alluvial जो खदर करते हैं. और इसकी बादर, और इसमें पार्टिकल्स इस नोंड मोर फेर्टाइल दान दी बांगर, यह बांगर से ही ज्यादा फेर्टाइल होता हैं खदर, मैंसे यह नया-नया है और इसलिए बांगर अंड खदर दो प्रगार की soil होता है और इसकी बाद, नेक्स्ट, means यह अलोवियल soil is also found in eastern coastal plains, particularly in the deltas of महानदी, गोदावरी, कृष्णा अंड कावेरी rivers, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, इंडस, ऐसे यह जो हिमालियन rivers की और इसके बाद, गंग कृष्णा, गोदावरी, महानदी जैसे यह सब नदी की किनारे, जो means यह नदी जिस एरिया को पानी देता है उस एरिया को पूरा हम लोग रिवर का, जो रिवर plains करते हैं, जो river plains की soil, especially जो जो यह सब हम लोग काए कि महानदी, गोदावेरी, कृष्णा, कावेरी, ऐसे गंगा, यमुना, इंडस, ब्रह्मपुत्रा, यह सब जो river plains में, जो soil पाया जाता है, वह ही soil को alluvial soil करते हैं, और इसके बादे next category होता है, black soil, और एक और बात है, alluvial soil में क्या-क्या, खेती करने लाइक है, यह भी, देखेगा, alluvial soil है, इसमें सब सारे mineral से संपन होता है, इसलिए इसमें grown, paddy, sugar can, wheat, cereal, pulses, यह सब के लिए alluvial soil better होता है, सब से अच्छा soil होता है, और यह next black soil, black soil को एक और नाम होता है, रगर soil कहते हैं, और यह black soil, especially हम लोगों कहते हैं कि हो सकता है, यह इलावा से, माकमा बाहर आ करके, ठंडा हो करके, उसी soil बन गया है, इसलिए उसी को black soil कहा जता है, इसलिए उसी को black soil कहा जता है, इसलिए तो हमारे इंडिया में, कहते हैं, black cotton soil, में से हमारे यहां हमें, गुजरात, माथ्यप्रदेश, महराष्टा इस रेजियन में सब कोटन की खेती अच्छी से होता है, और इसी से, इस कारण से, इसी soil को हम लगो, black cotton soil भी कहते हैं, और यह clay materials है, इसी well known for, यह तो सबसे अच्छा से, नमी में सब पानी क सबसे हैं, सबसे हैं, इसी soil में पाया जाता है, देखिएगा हमारे इंडिया में, soil कहां कहां से, उसकी एक माप है, यह forest, mountain soil, alluvial soil, red, yellow, black soil, laterite soil, area, यह सब कहां कहां हैं, इंडिया की ए माप है, अब देखिएगा, और इसकी बाद, red and yellow soil, red and yellow soil means, इसमें iron की content ज्यादा होता है, इसलिए यही red color में, नहीं तो yellow color में पाया जाता है, और यह जारकंड, 34 गड़ रीजियन में, यही soil पाया जाता है, और कुछ पार्ट अफ डेकान प्लेटियों में भी, southern part of डेकान प्लेटियों, और यह पडिशा, 34 गड़, southern part of Middle Ganga Plain, इस western region में सब यह red soil पाया जाता है, और next, Latterite soil, Latterite soil means, यह Latterite soil developed from tropical and subtropical climate से, और यह तो, यह soil deep to very acidic, ज्यादा रहता है, जैसे हम लोग इसको Latterite soil कहते हैं, तो जो पथरीला मेटी भी बोलते हैं, मतलब इसमें पथर की यह ज्यादा पाया जाता है, और यह देखिएगा, यह subtropical and dry, wet and dry season में भी यह सब पाया जाता है, और इस एरिया में, very heavy rain मिलता है, उस रीजियन में भी यही Latterite soil पाया जाता है, और जैसे Western घट, महाराष्णा, ओडिश्या and some part of West Bengal, and Northern East regions, मेंस हमारी Northeast regions, जैसे मेखालेया हो गया है, मनिपूर मेखालेया उस रीजियन में भी, और Western घट में, Western घट मेंस है, जैसे केरला, तमिलनाड, उस करनाड का रीजियन में, और यह सब Latterite soil पाया जाता है, और यह Latterite soil उतनी Fertile soil नहीं है, उतनी हमारी Alluvial soil जैसे नहीं, तो Black soil जैसे उतना Fertile नहीं है, फिर भी हम देख्येगा, इस में, कंड सोईल, हिल्ली एरिया सब करनाड़ का, केरला अंद तमिलनाड, इस ओल फोर ग्योविं tea and coffee, और red Latterite soil इन तमिलनाड, अंधर प्रदेश अन केरला, are more suitable for crops like cashew nut, यह सब के लिए, cashew nut के लिए, और इसके बाद tea, coffee, यह सब के लिए, यह Latterite soil बेट्टर होता है, और इसके बाद arid soil, इसके बाद arid soil, इसके बाद arid soil means, इसके इसके color होता है, red to brown, red color नहीं तो brown कलर म जाता है, और in some areas, the salt content is very high and a common salty subtend by evaporating the water, due to the dry climate, इसमें इसमें आयसा, जो salt निकाल सकते हैं, means, समंदर की किनारे वाले region भी होता है, इसमें आयसा region है, यह arid soil पाया जाता है, और इसमें moisture content, means, यह soil नमीन नहीं नहीं नहीं, है, और यह humus भी इसमें नहीं पाया जाता है, और ऐसा soil है, इदबाई, कंगड, because of the increasing calcine condition, और यह, after proper irrigation, the soils become, cultivatable as has been the case of western Rajasthan, यह western Rajasthan, अगर proper irrigation मिलता है, तो यह खेती करने लाइक है, नहीं तो इसमें खेती, नहीं होता है, मतलब जो dessert region की आसपास में, में में से हमारी राजस्तान की जो पानी मिलेगा तो इसमें में से सिंचाय करेगा तो खेती करने लाइक नहीं तो खेती करने लाइक नहीं है ऐसा जो सोईल है इसको हम लोग एरिड सोईल करते हैं और इसके बाद बालू वाला सोईल जो होता है और इसके बाद फोरेस्ट सोई सबसे लोमी सोइल भी इसको कह सकते हैं लोमी सोइल भी कहते हैं फोरस्ट सोइल नहीं तो मौंटियन सोइल लोमी सोइल इसकी नाम रथ है और यह सोइल में कोर्स ग्रेंज जैसे मिल्लत सब रागी हो गया बजरा हो गया जोबर हो गया यह सब कहती करने के लिए यही फोरस्ट सोइल अच्छा होता है और हिमालेन रिजियन में यह सब इस शाइल पाया जाता है लोवर पाथ ऑफ दा वालीष पर्टिक्ोलरी पर्टिकुलरी ते छरी रिवंड अंड़ अलुवियल फ़ंजो पते और यह जो हिमालेने में यही मांटियन सोइल पाया जाता है और next is soil erosion and soil conservation soil erosion, soil erosion means क्या होता है जो मिट्टी के खटा होता है उसी को हम लगो soil erosion कहते हैं हमें मालो में soil erosion कैसे हो रहा है वो जो wind से नहीं तो पानी से मैंसे water की द्वारा नहीं तो wind की द्वारा जो ऊपर वाले soil हट जाता है यही problem को soil erosion कहते हैं और यह soil erosion कैसे हम लोग को control कर सकते हैं नहीं तो हमारी जमीन को हमारी soil को soil erosion से कैसे बचा सकते हैं इसकी बारे में भी देखते हैं और इसके लिए देखिएगा soil erosion हमें मालो में soil erosion से बचाने के लिए कई plants होता है कई plants means pluffing pluffing करने के method गुली बना करके उसी pluffing करते हैं और यह नेक्स्ट टेराइस फार्मिंग करा सकते हैं में से हिल्ली रीजियन है तो टेराइस फार्मिंग करा करके soil erosion से कुछ गंड्रोल कर सकते हैं और इसकी बाद soil को मिनसे हमारी land area है खेत है उसको boundary बना करके जो boundary बना कर मिनसे पेड की ट्री लगा पेड लगा करके boundary लगा के और इसमें से soil को नहीं तो हमारी खेत को बचा सकते हैं soil erosion से ऐसे अलग अलग है plans बना कर हमें अपनी soil को नहीं तो अपनी खेत को soil erosion से बचा सकते हैं फिर soil erosion के एक बहुत बड़ा reason होता है gracing animals जो इसी तरह जाकर gracing करते हैं तो मैंसे gracing मतलब कोई control नहीं है कि इसी तरह full time जानवरा कर चराते जाते हैं तो उसमें एक छोटी सी जंगली पौदा तक नहीं उगएगा उसी तरह पड़े रहेगा तब यहीं तो बहुत आराम से हवा आएगा नहीं तो बिंड आएगा नहीं तो बारिश हो जाएगा तब सुपर की मिटी चले जाएगा तो यहीं ग्रेशिंग कुछ कंड्रोल करने पर भी हमें सोईल इरोशन से बचा सकते हैं अशे मिटी हैं इसरव एक नेक्स एक मेतेड हैं मुझा हैं जो खेत खाली हो जाते हैं तो इसी तरह कोई पवदा लगाते हैं इसका मतलब उसे हमको कोई काम नहीं है मतलब खेत की हम अपने खूठ उब के लिए नहीं तो सब्सक्रादा नहीं लगाया है इसी तरह जमेन खाली होने से में फवनीट सोपने से इंदम परकिंद करने सक हेटी कर यह तो üसी को हम लगोवर्एबेर नहीं करते हैं अ कम लोग पिंग घ्र cob एरिया है अगर कोई कवर क्रॉब नहीं रहता है जब खुला रहता है जो एक समय बारिश नहीं समस्क्राइप। बहुत कम बारिश मिलता है तो एरिड रीजियन कहते हैं दॉखा पढ़ जाता है और वहां पर एक हो सकता है साल भर मेंconom Chief लिवर खेती चला सकते हैं और बाकी समय फूरा एक खेत हुआ खाली हरते थो हावा आ जाएगा तो आपर कमिटी उड़ जाएगा और नहीं तो अचानक बारिश हो जाएगा तो एक साथ आ उपर की मिट्टी पूरा चला जाता है उसतरह जो होता है तो sheet erosion कहते है और यह loo soil udhally wir • Wind Erosion Wind Erosion में से जोघ लोसosil हो गया है loose soil में से खेती कतम होनेकी बाद require कि खेत खैली पड़ता है जो अगर मीघू में तो उसमें उसमें पावदा होला नहीं होता है जमिन इसी तरह की लिए उसको जाएगा और एक सब उर जाएगा जो इरोशन होता है तो विंड एरोशन कहते हैं और इससे बचाने के लिए फिर एक मेतेड होता है सबने वाले काउंटर प्लफिंग हम लोगों बोलें कि जैसे खेत में बारी बना करके खेती करा जाता है उस तरह करता है तो like कहा जाता है और terrace farming हो गया है, terrace farming की बारे में भी हम लोगों बोले हैं कि step by step कर गया है, जैसे step seed बनाते हैं उस तरह step जैसे बना कर खेती घड़िया जाता है, तो उसको terrace farming कहते हैं, जो hilly region में terrace farming बहुत better होता है, बहुत अच्छा होता है, easy और इसके बाद, दिखिए का आपका एलेसन में, पीपल बानेजमेंट अफ एसंचियल एकोलजिकल रिस्रेवेशन, यह सिटिजन यह तो यहाँ पे एक पिच्चर दिया है, देखिए यहाँ पे लोगों ने, दिखिए, इतना है सॉयल कंसरवेशन का मैं से सोयल इरोशन से बचाने के लिए जो जो प्लान्ज हम लोगों कायें कि एक कांटर प्लफिंग कर सकते हैं और इसकी बदर टररीस फामिंग कर सकते हैं और इसकी बाद लांड को बचाने के लिए boundary बना करके इसको हमारे सोयल को हमें बचा सकते हैं और इसको हम लोगाव करते हैं अगर इटा से boundary बनाये नहीं तो पेड लगा और कि भी हमें boundary बना सकते हैं इदर पेड लगाकर कोई बाउंडरी बनाएगा तभी फैदा है बहुत जादे हावा नहीं आएगा मतलब बहुत तेजी से आंधी तुफा नहीं आएगा उसको कंट्रोल करने के लिए कुछ पेड़ करेगा और उस तरह शेल्टर बेल्ट बनाकर भी हमारे खेत को हमें सुरच पेस्टिसाइड इस सब यूज़ करनेरे जगा पर हमें Фेट करने के लिए जो केमिकल फर्टिलाइसर और चमिबिकल पेस्टिसाइड है इनसेक्टिसाइड यह उस करने के जगण पर हमें और रहानिक मेटीरियल्根YU अपनी घ्यार कर सकते हैं जो था सिरें वर्मीकंबोस्ट हो गया हमारे किचन की जो कंबोस्ट वेस्ट सब हम लोग बाहर फेकते हैं उसी को हम लोग एक जगा रखके मिनसे उसको एक प्लान तयार करके उसी में यह वेस्ट मेटीरियल से हमें सबसे अच्छा कंबोस्ट बना सकते हैं मिनसे खाद बना सकते हैं और उस तरह उसी को कंबोस्ट करते हैं मिनसे हम हमारी किच्चन वेस्ट होता है हम लोग सबजी काटे हैं और इसके बाद जैसे हम लोग खेत की काटनी हो गया है कटनी होने के बाद जो वेस्ट मेटीरियल इसी तरह खेत में फेक देता हैं उसी मेटीरियल को सब इकटा करके उसी से हमें अच्छा वाला खाद बना सकते हैं इ हमें अपने खेत को नहीं तो अपनी सॉइल को अपनी लांड को हमें डिग्रेड होने से बहुत अच्छी से संबाल सकते हैं बचा सकते हैं क्योंकि जो केमिकल्स से जितना हम लोग यूज करेगा उसके अनुसर अगले साल उससे भी जमीन हमारे और खराब हो जाएगा और उसी खराब होने से इसका मतलब दालने पर हमारी खेट की अंदर जो living organisms है वही living organism हमारी खेट को नहीं तो हमारी soil को फेर्टाइल करते हैं तो उख सब मर जाते हैं तो फिर ये soil हमारे पहले से भी और खराब हो जाता है तो यहीं प्रोब्लम से बचना है तो हमें और्गानिक मितेड किसान गो यही फैमिंग के लिए और्गानिक मितेड हमें मालुमें अपनी घर में जो गोबर होता है गोबर से गोबर कंबोस्ट मिन्स वेस्ट किचन की वेस्ट है ने तो खेत की वेस्ट है यह सब को हम लोग गोबर है यह सब मिला करके एक अच्छा खाद सकते हैं तो औरगानική बोला जाता है यो सही ऊंजड़ाल से क्यों कर सकते हैं ऊसी को ऑलॉटी करते हैं वालैते हैं फैदा भी हैं हम लोग जो समान हमें खेती से तयार कर देते हैं ब WYGETABLES हो गया and fruits हो गया है और यह राइस हो गया वीट या जो भी हो हम लोग chemical fertilizer डालकर और chemical pesticide इनसेटिसाइड यह सब यूज़ करने पर सच्छों में हम लोग फिर यह खाने लाइगा हैं खाने पर भी हमारे चरीर में भी चले जाएगा और उस यह सब प्रॉब्लम से हमें यह और्गानिक में यूज़ करने पर हमारे खेत को भी बचा सकते हैं तो इसलिए हम लोग अपनी सॉयल को बचा सकते हैं यह सब में यूज़ करके और उसके लिए आप लोग तैयार में कैसे कर सकते हैं अपने घर पे भी आप लोगों को भी स्वयम तयार कर सकते हैं इसको ता फिर आप लोग भी ट्राइ करिएगा और हमारे वीडियो तो पहली बार देख रहा है तो आप लोगों सब्सक्राइब करिएगा शेर करिएगा धन्यवाद